बच्चों welcome to Harsh public school Gurugram YouTube channels. तो आज कवर करने वाले हैं बच्चों Self Practice जो 1D को कवर करेंगे और उससे पहले 1D में कौन से कंसेप्ट है, कैसे आपको करने हैं ये सारे बात।
डिस्कस करेंगे।
और इससे पहले के वीडियो अगर 1C नहीं देखा है बच्चों तो पहले आप 1C देखो, जिससे कि आपको कंप्लीट एक सीरीज जो है चैनल पे बनी हुई है बच्चों। क्लास फोर्थ का maths newlearningcompositemathematics के कंप्लीट प्लेलिस्ट मैंने प्लेलिस्ट में ये सारे वीडियोज जो वन बाय वन करके अपलोड मैं कर रहा हूँ आप लोगों के लिए, राइट।
और उसी बना दिया है।
तो चलिए हम देखते हैं। सबसे पहले आज समझना है क्या आपको face value, right. Face value समझना है बच्चों और place value समझना है, और इसी के बेस पे आपका जो है Self Practice 1D दिया गया है। तो देखो कह रहा है the face value of the digit actual value of the digit itself. Face मतलब क्या हुआ, जैसे आप इस बॉयज को देख रहे हैं, इसका फेस अगर आपसे पूछा जाए कि कैसा है तो आप क्या बोलोगे, सर जैसा दिख रहा है वैसा ही तो है, सेम टू सेम फेस तो है, राइट। तो ये होता है Face value. तो हमें यहाँ पे नंबर का Face value पूछा जाएगा, किसी पर्सन का तो पूछा नहीं जाएगा। तो अगर हमसे कहता कि वन का Face value बताओ तो वन कैसा दिख रहा है ऐसे बता देंगे, टू ऐसे बताएंगे, थ्री का कहेगा तो थ्री बोलेंगे, फोर का फोर ही, फाइव का फाइव, सिक्स का सिक्स, सेवन का सेवन, एट का एट, नाइन का नाइन और टेन का कहेगा तो ऑलरेडी टेन तो होगा ही नहीं बच्चों। आप इस तरीके से कोई एक डिजिट की Face value आपसे पूछी जाएगी, ठीक है ना। तो वन का Face value कैसा होगा, वन के जैसा ही होगा। टू का Face value कैसा होगा, टू के जैसा होगा। थ्री का Face value कैसा होगा, थ्री के जैसा होगा। I hope समझ आ रहा होगा। मैं क्वेश्चन भी करके दिखाऊंगा, आप देखिएगा बच्चों। और एक चीज आपको देखना है, the place value and face value of zero is always zero, right. एक चीज आगे मैं बताऊंगा आपको, यहाँ पे दे रखा है रिमेंबर, ये बहुत अच्छे से याद कर लेना, right. The place value and face value of zero is always zero, मतलब जीरो का Place value और जीरो का Face value दोनों सेम होता है, जीरो ही होता है बच्चों, राइट। ये आप अच्छे से रिमेंबर कर लेना, ओके। चलिए, तो Face value समझ में आया। Place value क्या होता है बच्चों, प्लेस मतलब क्या होता है, जगह। मतलब अगर वन का Place value कह रहा है किसी क्वेश्चंस में तो आप ये देखो कि वन उस डिजिट में कहां पर बैठा हुआ है, किस जगह पे है। अगर आपसे टू का पूछा जाता है तो आप ये देखो कि टू किस प्लेस पे है, राइट। चलो मैं आप एग्जांपल दिखाता हूं, आप इस डिजिट में देख लो। अगर हमसे पूछा जाता है कि टू का Place value बताओ तो टू किस प्लेस पे बैठा है, देखो वंस टेंस हंड्रेड्स, तो हंड्रेड प्लेस पे है, तो आप क्या बोलेंगे टू इंटू हंड्रेड, राइट। तो क्या हो गया, टू हंड्रेड इसका Place value हो जाएगा। और अगर आपसे पूछा जाता है कि फोर, तो फोर देखो टेन प्लेसेस पे है, तो फोर इंटू क्या लिखेंगे टेन, तो क्या होगा फोर्टी, तो फोर्टी आ जाएगा। समझ आया कि नहीं? इसी तरीके से और हम लोग डायरेक्ट करने के लिए क्या करते हैं, अगर हम फोर का निकाल रहे तो फोर के बाद एक डिजिट है तो एक जीरो लगा देते हैं, टू का निकालेंगे तो टू के बाद दो डिजिट है तो दो जीरो लगा देंगे। अगर वन का क्या था तो वन के बाद थ्री डिजिट है तो वन पे थ्री जीरो लगा देते हैं, वही रिजल्ट आता है, राइट। एट का अगर कहता तो एट लिख करके उसके बाद फोर डिजिट है तो फोर जीरो लगा देते तो हमारा ये वैल्यू निकल के आ जाता, हमारा ये आंसर निकल के आ जाता। तो I hope ये बातें आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और ये बात रिमेंबर कर लो बच्चों, लिख लो किसी नोटबुक पे, राइट। जहां भी पेन, और बच्चों जब भी वीडियोस देख रहे हो ना तो पेन और पेंसिल्स, पेन या पेंसिल्स या फिर आप जिससे लिखते हैं वो आप ले लीजिए और एक नोटबुक ले लीजिए, उस पर आप जिस चीज़ों को मैं बोल रहा हूँ उसको आप अच्छे से हाईलाइट करते चलो, या फिर आप हाईलाइटर ले लो, आप इसको हाईलाइट कर लेना कि Face value क्या होता है, place value क्या होता है, और ये तीन पॉइंट इंपॉर्टेंट था इस कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग, राइट। तो आप इनको अच्छे एग्जाम्पल दिया है तो पहले हम एग्जाम्पल देखते हैं, फिर Self Practice 1D को सॉल्व करेंगे।
अकॉर्डिंग एक से याद।
So write the face value and place value of each digit in one lakh seventy two thousand eight hundred twenty one, right. तो हमें अगर ये चार्ट के अकॉर्डिंग दिखाएं तो कुछ इस तरीके से हम दिखा सकते हैं। डिजिट्स बच्चों ये हमारा है सॉल्यूशन पार्ट में, और Face value तो मैंने बताया था, राइट। Place value क्या होगा, देखो वन क्या है, लाख पे है तो वन लाख हो जाएगा, सेवन टेन थाउजेंड पे है तो सेवेंटी थाउजेंड हो जाएगा, टू थाउजेंड प्लेस पे है तो टू थाउजेंड हो जाएगा, एट हंड्रेड हो जाएगा, टू हंड्रेड ट्वेंटी हो जाएगा और सेवन हो जाएगा। तो ये place value निकल के आ गया, ये Face value निकल के आ गया और ये डिजिट्स है। तो समझ आ गया होगा आसानी से, कोई दिक्कत तो नहीं ना, गुड। चलिए अब हम देखते हैं आगे self practice one D, right. So here is that write the place value of each digit in the following numbers. अब हमें कह रहा है कि ईच नंबर का, ईच डिजिट का place value बताना है। तो सेवन क्या है बच्चों, वन प्लेसेस पे है तो सेवन ही आ जाएगा, टू क्या है, टेन प्लेस पे है तो ट्वेंटी लिख दो, एट हंड्रेड प्लेस पे तो है आप हंड्रेड लिख दीजिए, नाइन क्या है, थाउजेंड प्लेसेस पे है तो थाउजेंड प्लेस लिखिए, और सेवन क्या है, टेन थाउजेंड प्लेसेस पे है तो सेवेंटी थाउजेंड हो जाएगा। समझ आया कि नहीं? तो इस तरीके से आप लिखेंगे और आप चेक कीजिए, देखो वन डिजिट है तो वन, टू के बाद क्या है वन डिजिट तो वन जीरो, एट के बाद two digit, three digit, four digit, तो इस तरीके से जीरो बढ़ाते चलो और आपका आंसर आते जाएगा। सेम बी पार्ट में भी देखो, एट क्या होगा, यहाँ पे एट ही आ जाएगा, फाइव के जगह पे क्या होगा फिफ्टी, सेवन है हंड्रेड प्लेसेस पे तो सेवन हंड्रेड, सिक्स क्या है बच्चों थाउजेंड प्लेसेस पे है तो आप थाउजेंड प्लेसेस लिख दीजिए, और टू इसके बाद है तो आपके टू पे क्या होगा फोर जीरो हो जाएगा, और फाइव पे क्या होगा बच्चों फाइव जीरो हो जाएगा, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप जीरोस बैठाते चलिए जाइए, आपका आंसर आते आ जाएगा, राइट। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड में क्या कह रहा है, write the place value and face value of colour digit in each of the following. अब यहां पे जो आपको ये नंबर दिया है ना, इस नंबर में देखिए जो कलर डिजिट है इसका आपको place value भी बताना है और Face value बताना है। तो place value देखो वन किस पे है बच्चों, वन टेन हंड्रेड, तो यहाँ पे क्या होगा वन हंड्रेड आ जाएगा, और Face value तो क्या होगा वन ही रहेगा।
अब थ्री देखो हंड्रेड प्लेस पे है तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, थ्री हंड्रेड लिखेंगे, और थ्री का फेस क्या होगा, थ्री ही जैसा होगा। अब यहाँ पे देखो वन क्या है, थाउजेंड प्लेसेस पे, तो यहाँ पे क्या होगा, वन थाउजेंड हो जाएगा, और फेस क्या होगा, वन ही होगा। यहाँ पे देखो फाइव टेन थाउजेंड प्लेसेस पे है तो फिफ्टी थाउजेंड हो जाएगा, ठीक है। और अगर यहाँ पे फेस की बात करें तो फाइव ही हो जाएगा। यहाँ पे जीरो का भी मैंने बताया था बच्चों कि जीरो का place value भी और जीरो का Face value भी दोनों सेम होता है, ठीक है ना। अब यहाँ पे देखो थ्री टेन प्लेस पे है तो थर्टी आ जाएगा और ये थ्री आ जाएगा, ठीक है ना। अब यहाँ पे जी में देखिए ट्वेंटी टू जो है टेन थाउजेंड प्लेस पे है तो यहाँ पे क्या होगा, ट्वेंटी थाउजेंड हो जाएगा, ठीक है, और यहाँ पे टू हो जाएगा। तो आपको अच्छे से Face value और Place value दोनों आपको अच्छे से समझ आ गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। Which digit in the ten thousand place in each of the following. अच्छा, हमसे ये पूछा जा रहा है ये जो डिजिट है बच्चों, इस डिजिट में टेन थाउजेंड प्लेस पे कौन से डिजिट है। तो देखो ones, tens, hundreds, thousand, ten thousand, तो ये एट डिजिट है बच्चों, तो यहाँ पे एट लिखेंगे। यहाँ पे देखो ones, tens, hundreds, thousand, ten thousand, okay, तो टेन थाउजेंड पे क्या है, फाइव है, तो यहाँ पे फाइव लिखिए। यहाँ पे ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, तो टेन थाउजेंड पे क्या है बच्चों, थ्री है। तो इस तरीके से आपका ये क्वेश्चन क्या होता है, कंप्लीट होता है, और इसी के साथ आपका self practice one D exercise complete होता है। तो मिलेंगे नए वीडियो के साथ बहुत जल्दी, तब तक पढ़ाई करते रहो। All the very best.